नमस्कार, मैं हूँ आशुतोष और इस समय हम दार्जिलिंग में मौजूद हैं। दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल का बहुत ही महत्वपूर्ण इलाका है। चुनाव होने जा रहे हैं और चर्चा करने के लिए हमारे साथ और कोई नहीं बल्कि खुद देश के केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रह्लाद सिंह पटेल जी मौजूद हैं। प्रहलाद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
प्रहलाद जी, लगातार नॉर्थ ईस्ट में आपने काफ़ी मेहनत की है, उसके बाद अब पश्चिम बंगाल में भी एक बड़ी जिम्मेदारी आप निभा रहे हैं। किस तरह का अब तक का अनुभव रहा है?
मुझे लगता है कि उत्तर बंगाल लगातार कांग्रेस की सरकारों से लेकर वामपंथी सरकार और फिर तृणमूल की सरकार, इसकी सजा भुगतता रहा है। ये ऐतिहासिक और साहसी लोगों का स्थान रहा है। और ऐसे ही लोकसभा का 2019 का चुनाव आया तो उत्तर बंगाल ने अपना फैसला सुना दिया। यहाँ हमारे लोकसभा उम्मीदवारों के पास किसी के पास भी सौ प्रतिशत बूथों पर एजेंट नहीं होने के बावजूद भी यहाँ पर विजय मिली है। और इसलिए मैं मानता हूँ कि उत्तर बंगाल ने अपना संदेश दे दिया। विधानसभा में ऐतिहासिक परिणाम उत्तर बंगाल से आएँगे, ऐसा मुझे लगता है।
कौन से ऐसे मुद्दे हैं प्रहलाद जी जो आप देख रहे हैं कि इस बार परिवर्तन करा सकते हैं, क्योंकि कांग्रेस और वामपंथी भी काफ़ी यहाँ पर सक्रिय रहते हैं, भाजपा एक ताकतवर तरीके से सामने आ रही है। कौन से ऐसे मुद्दे आपको लग रहा है जिस पे सवार होकर भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर परचम फहरा सकती है?
नहीं, मुझे लगता है कि मैंने आपको बताया कि परिणाम सौ प्रतिशत जहाँ भारतीय जनता पार्टी को परिणाम मिले हों, वहाँ पर कोई संदेह नहीं होनी चाहिए। अब तो बात विकास के मॉडल की है। उदाहरण के लिए कि कूच बिहार, जो राजवंशियों की राजधानी था, जिनने मुगलों को प्रवेश नहीं करने दिया, जिनका राज्य आसाम के उस पार तक भी था, तो मुझे लगता है कि उन तमाम परिस्थितियों को यहाँ भुला देने की कोशिश हुई है। मैं कल बानगढ़ गया था, वो ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी का स्मारक है और तेरहवीं शताब्दी की उसकी जीवन शैली का उस पर उल्लेख मिलता है। फिर मैं कूच बिहार के बाजू में जब गया तो मतलब यहाँ दूसरी शताब्दी, ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी, ये पूरा 2000 3000 वर्षों का पूरा का पूरा इतिहास यहाँ पर सांस्कृतिक इतिहास मिलता है। लेकिन उस दृष्टि से इसका महत्व नहीं मिला। खुद दार्जिलिंग अंग्रेजों के ने बनाया हुआ स्थान है, भले होगा, लेकिन इतना सुंदर, और गोरखाओं के लिए तो ये एक प्रकार से उनका तीर्थ जैसा है, लेकिन वो जो सम्मान उनको मिलना चाहिए वो उनको कभी नहीं मिला। वो हक के लिए दशकों से लड़ाई लड़ते रहे, कुर्बानियां देते रहे, ना उन्हें सम्मान मिला ना उन्हें अधिकार मिला। और इसलिए मुझे लगता है कि एकमात्र आशा उनके सामने भी भारतीय जनता पार्टी ही है। बल्कि आज मैं ये बात मैंने कही भी है कि जो लोग अब अगर कोई अनिर्णय की स्थिति में रहते हैं, वो शायद अपनी कौम के साथ में न्याय नहीं करेंगे।
लेकिन आप बतौर संस्कृति मंत्री, आपसे एक सवाल मेरा है कि बंगाल में जो हिंसा संस्कृति देखने में आ रही है चुनाव के दौरान, इसे कैसे आप डील कर रहे हैं?
नहीं, संस्कृति बंगाल की संगीत, नृत्य, कला यही रही है, पहचान तो उसकी यही रही है। बंदूक और गोली की आवाज़ों का संगीत यहाँ का कल्चर नहीं रहा है। क्रांतिकारी हुए हैं, लेकिन उनने कभी भी सांस्कृतिक विरासत को नहीं छोड़ा। हर क्रांतिकारी के पीछे आपको एक आध्यात्मिक ताकत मिलेगी। दूसरा, हमारे पास में एक अच्छा अवसर ये है कि इस बार चुनाव के समय मैं पाँच लोगों के नाम ले रहा हूँ और कोई फ़िल्मों के प्रति रुचि रखता है तो सत्यजीत रे की शताब्दी है। अगर कोई साहस और बुद्धिमत्ता के दोनों का सम्मेलन देखना चाहता है तो नेताजी की 125वीं जयंती है। महर्षि अरविंद की 150वीं जयंती है, जिनने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में आध्यात्मिकता का पुट दिया, देश और दुनिया में उनकी प्रतिष्ठा मानी जाती है। फिर ढाई सौवीं जयंती राजा राममोहन राय की है। ये पाँच महापुरुषों की जयंतियाँ इस वर्ष में है। हमारे पास आधार ये है कि इनके पथों पर पीछे चलने की बजाय इस गलत रास्ते पर लोकतंत्र को ले जाने की कोशिश क्यों हो रही है, ममता जी के द्वारा या तृणमूल के द्वारा। यहाँ की जनता प्रबुद्ध है और इसलिए मुझे लगता है कि ये सांस्कृतिक विरासत को लोग स्वीकार करेंगे।
जब आप एक बड़े कल्चर प्रोग्राम करते हैं, उसमें राज्य सरकार की तरफ से किस तरह का सहयोग या कहे असहयोग रहता है?
राजबाड़ी पर राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव नहीं होना चाहिए। ऐसी फिजूल की बातें सिर्फ इसलिए ही की जाती हैं क्योंकि उनने जिन महापुरुषों के मैंने नाम लिए, अब इसके अलावा रविंद्रनाथ ठाकुर, विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, डॉक्टर मुखर्जी, यानी ऐसे और भी नाम हो सकते हैं। ये जो विरासत है, ये पहचान है बंगाल की। तो मुझे लगता है ये विरोध भी उसी कुंठा और गलत रास्ते का का परिचायक है।
आप नेताजी सुभाष चंद्र बोस से अपने विद्यार्थी काल से ही जुड़े रहे हैं, आप काफ़ी बड़े बड़े टूर्नामेंट भी कराते आ रहे हैं। जब बंगाल की धरती पे आप परिश्रम करते हैं और उस समय आप कैसा महसूस करते हैं, और जब आपने खुद ने बताया कि इतने बड़े शताब्दी समारोह आप आयोजित करने भी जा रहे हैं, किस तरह के मन में इस समय आपके भाव हैं?
नहीं नहीं, मैं तो अपने पूर्वजों को या अपने गुरुदेव को उनको प्रति आभार व्यक्त करूँगा और विशेषकर प्रधानमंत्री जी को। अगर शायद मैं संस्कृति मंत्री ना होता तो ये अवसर मुझे नहीं मिलता। मैं खुश तो हो सकता था लेकिन आयोजक नहीं हो सकता था। और लेकिन जबलपुर के आसपास और जबलपुर केंद्र बिंदु रहा है। नेताजी के जीवन के बदलते हुए जो जीवन के उनके हिस्से हैं, उसका बड़ा केंद्र जबलपुर रहा है। और इसलिए मुझे लगता है कि हमारे लिए तो गर्व की बात है।
संस्कृति मंत्री के बतौर आपको क्या लगता है कि बंगाल की संस्कृति को, क्योंकि इंटरनेशनल बॉर्डर से भी लगता है इसका इलाका, बांग्लादेश की वजह से क्या इसकी संस्कृति को बदलने की बड़ी प्रयास किया गया, कोशिश की गई है?
मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व के बाद चीज़ें काबू में हैं। और सीएए की बात जब होती है तो ये सिर्फ उसी बात को ध्यान में रखकर होती है कि कम से कम देश में रहने वाले स्थायी निवासियों का, मूल निवासियों का और घुसपैठियों के बीच में फ़र्क होना ही चाहिए। ये सच्चाई है। और इसलिए जो कानून संसद के भीतर पारित हुए हैं उनके इम्प्लीमेंटेशन के लिए ज़रूरी है कि प्रशासनिक तंत्र पूरी तरह से राष्ट्र के हित में हो। ये महत्वपूर्ण बात है, उसका राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए।
जी, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर भी काफ़ी चर्चा चल रही, आपके व्यक्तिगत विचार क्या हैं?
मेरे व्यक्तिगत विचार है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून आना ही चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रह्लाद पटेल जी हमसे खास बातचीत करने के लिए। केंद्रीय मंत्री प्रह्लाद पटेल इस समय दार्जिलिंग में मौजूद हैं, उनसे चर्चा हम कर रहे थे। खासतौर पर बंगाल चुनाव को लेकर लगातार वो सक्रिय भूमिका यहाँ पर निभा रहे हैं। साफ तौर पर कहना है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून पूरी तरह से उनके पक्षधर हैं। सीए को लेकर भी साफ तौर पर उनका कहना है कि सीए का जो कानून लाया गया है वो बहुत ही ज़रूरी था और उन्हें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में पश्चिम बंगाल में होने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी बड़ी फतेह हासिल करेगी। कैमरामैन देवेंद्र गौतम के साथ Ashutosh, India first news, Darjeeling, Paschim Bengal.
India first. India first. India first.
India first.
India first. India first.
India first.
India first. India first. India first.
India first.
India first.
India first.
India first. India first.
India first. India first.
India first.
Subscribe our YouTube channel and all notifications on your mail. Press the bell icon on YouTube app and never miss any update.